दोस्तों, Ola electric कंपनी को कौन नहीं जानता। ये कंपनी पहले ola टैक्सी के रूप में जानी जाती थी, लेकिन जब से इन्होंने अपना ola electric scooter Launch किया है तब से इनको काफ़ी ज़्यादा लोग जानने लग गए हैं। Ola electric company electric scooter के मामले में 41% मार्केट को कैप्चर करके बैठी हुई है, जो कि इनकी हर महीने की सेल रिपोर्ट बताती है। वहीं अब कंपनी अपना एक electric three wheeler या फिर AUTO RICKSHAW आप बोल सकते हैं उसको लाने वाली है, जिसका नाम होगा राही। ये auto rickshaw basically public transport के लिए यूज़ किया जाएगा, जिससे कि कंपनी की पॉपुलैरिटी और भी ज़्यादा गेन हो जाएगी। साथ ही साथ कंपनी ने अपनी लास्ट इवेंट में ये भी बताया था कि कंपनी अपने Fast Charging नेटवर्क को काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड करने वाली है, जिससे कि अब इनके upcoming AUTO RICKSHAW को भी इसी Fast Charging से चार्ज किया जाएगा। वहीं बेंगलुरु में अभी तक की सबसे बड़ी electric स्कूटर की फैक्ट्री भी ola कंपनी के पास में ही है, जिसकी पर annual 1 million manufacturing capacity है। वहीं हाल ही में कंपनी ने अपनी ola गीगा फैक्ट्री को भी सेटअप करना स्टार्ट कर दिया है, जहां पर electric व्हीकल में यूज़ होने वाले लिथियम आयन सेल को बनाया जाएगा, जो कि अभी तक जितने भी electric स्कूटर मैन्युफैक्चर हैं सभी कंपनियां अदर कंट्री पर डिपेंड रहती हैं, जिससे कि फ्यूचर में electric स्कूटर, electric कार सब कुछ काफ़ी सस्ता हो जाएगा। वहीं दोस्तों, Ola electric कंपनी अब बी टू बी मार्केट में भी बहुत ही जल्दी आने वाली है। जैसे कि अभी हाल ही में कंपनी ने अपने एक स्कूटर को रजिस्टर करवाया था, जो कि स्वैपेबल बैटरी के साथ में आएगा और ये स्कूटर अगेन डिलीवरी के लिए यूज होगा। तो सेम ऐसे ही अब कंपनी अपना एक electric AUTO RICKSHAW भी लेकर आने वाली है, जो कि मुझे लगता है कि फीचर के मामले में सबसे टॉप नॉच होने वाला है। Because अभी के टाइम पर देखा जाए तो महिंद्रा ट्रायो, पियाजियो, एपे सिटी, बजाज आरी electric three wheeler ही हमें देखने को मिलते हैं। वहीं दोस्तों, इन सभी थ्री व्हीलर्स में हमें 100 किलोमीटर के आसपास में रेंज मिलती है, बट स्मार्ट फीचर इतने कुछ खास नहीं मिलते। वहीं दोस्तों, Ola electric AUTO RICKSHAW की प्राइस की बात करें तो इनको आप डायरेक्ट इनकी वेबसाइट से बाय कर सकेंगे, इनके बीच में कोई भी डीलर नहीं होगा, जिससे कि इसकी जो प्राइस है वो थोड़ी सी कम रहेगी। वहीं दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि Ola electric scooter पर भी डिस्काउंट चल रहे हैं, कंपनी अपना गीगा फैक्ट्री को भी सेटअप कर रही है, upcoming B to B electric rickshaw और electric स्कूटर भी आने वाले हैं। तो इनको देखकर अब फाइनली ये बात कंफर्म हो गई है कि कंपनी अपने आप को ipo के लिए रेडी कर रही है, जिससे कि कंपनी को 5500 करोड़ रुपए का फायदा होने की संभावना है। बाकी आप लोगों की क्या है राय ola के upcoming AUTO RICKSHAW के बारे में, कमेंट करके जरूर से बताना। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक करना। मैं मिलता हूं आपसे और इसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.